Hello guys, welcome back my YouTube channel Kohli cricket fitness. मेरा ये आज का वीडियो शोल्डर स्ट्रेंथ वर्कआउट से रिलेटिव है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने शोल्डर को अच्छे से ट्रेंड कैसे करेंगे। फास्ट बॉलिंग में पैरों के बाद सबसे ज़्यादा शोल्डर का ही यूज़ करना पड़ता है, जिससे शोल्डर को मजबूत बनाना बेहद ही ज़रूरी हो जाता है। इसलिए तेज़ गेंदबाजों को शोल्डर प्रेस वर्कआउट अपने शेड्यूल में ज़रूर शामिल करना चाहिए। लेकिन ध्यान रहे, शोल्डर पर इसको गलत तरीके से करने पर कंधे से जुड़ी इंजरी हो सकती है, इसलिए इन्हें बेहद ही ध्यान से परफॉर्म करना चाहिए। अगर आपके शोल्डर में किसी तरह का खिंचाव है या शोल्डर में पेन है, तब आपको बिना डॉक्टर की सलाह के ये वर्कआउट नहीं करना है। डंबल या barbell overhead press shoulder workout. Shoulder muscles की ग्रोथ और प्रभावकारी ढंग से मजबूत बनाने के लिए ये काफ़ी बढ़िया एक्सरसाइज है। इसे आप जिम या घर दोनों जगहों पर आसानी से कर सकते हैं। इस वर्कआउट को करने के लिए आपको अपने दोनों हाथों में डंबल या बारबेल को इस प्रकार पकड़ना है कि आपके दोनों हाथों के बीच की दूरी आपके कंधों की चौड़ाई से थोड़ी ज़्यादा हो। इस तरह से पकड़कर डंबल को कंधे तक उठाएं, फिर लंबवत सीधे ऊपर उठाएं और फिर कंधों तक नीचे लाएं। वेटेड रोड को ठीक ऊपर की ओर प्रेस करें तथा धीरे-धीरे उसी पोजीशन में वापस लाएं। शोल्डर प्रेस परफॉर्म करते समय जल्दबाजी ना करें। इस प्रक्रिया को आप बार-बार रिपीट करते रहें। ये एक्सरसाइज आपके शोल्डर की मोबिलिटी को प्रभावित करती है। शुरू में आप इस वर्कआउट के 10 से 15 रेपिटेशन के एक दो सेट लगाएं। इससे आपके कंधे की मांसपेशियां विकसित होगी और साथ ही आपके कंधों में मजबूती आएगी। और धीरे-धीरे आप इस एक्सरसाइज के 4 से 5 सेट लगाएं और याद रहे, हर सेट के बाद आपको डेढ़ से दो मिनट का रेस्ट लेना है। ये आपको फास्ट बॉलिंग करने में बहुत मदद देगी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन का घंटा ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके।